ये विषय श्री राम जन्मभूमि से जुड़ा हुआ है।
सब प्रकार हम तुम सन हारे, क्षमो विप्र अपराध हमारे।
The government has to change its decision.
हम यहाँ याचक नहीं है, हमारा अधिकार है।
या तीसरा आदमी कौन है? मेरे देश की संसद मौन है। नमस्कार। खबरें समाज और सियासत में जो कुछ चल रहा है उसका एक प्रतिबिंब होता है और खबरों से पता चलता है कि हमारे समाज की सोच क्या है, हमारे सियासत की दिशा क्या है। तो आज ऐसी ही कुछ खबरों के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं और उन खबरों की चर्चा करूं उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इसका बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी कोई नया वीडियो बने तो आपको इसकी जानकारी मिल जाए। तो मैं खबरों का सिलसिला शुरू करता हूं। आज जो अभी तक की बड़ी खबर मुझे लग रही है, क्योंकि ये खबर इस लिहाज से बड़ी है क्योंकि इसका प्रभाव बड़ा है। उमर खालिद को रिहा करो। आपको मालूम है कि उनको दिल्ली के दंगों में उनको बंद कर दिया गया है, लेकिन आज 200 से ज़्यादा, करीब 208 बुद्धिजीवियों ने, एकेडमिशियंस ने, कलाकारों ने एक चिट्ठी लिखी है, हस्ताक्षर अभियान शुरू किया है और खालिद उमर को रिहा करने की मांग की है। कहा है उन लोगों ने, इन लोगों का कहना है कि इसके ऊपर द्वेषपूर्ण तरीके से कार्रवाई हो रही है। दिल्ली पुलिस को काम करना चाहिए, जांच करनी चाहिए, लेकिन उन्होंने जो संविधान की शपथ ली है उसके हिसाब से काम करना चाहिए। जाहिर है आरोप यह है कि जो दिल्ली पुलिस इस बारे में एक्शन ले रही है, इस बारे में जो तफ्तीश कर रही है और जिस तरीके से समाज के सक्रिय लोगों को इस मामले में फंसाया जा रहा है, उससे समाज का एक तबका नाराज है और सरकार की कार्रवाई को द्वेषपूर्ण मानता है, भेदभावपूर्ण मानता है, पक्षपातपूर्ण मानता है। और इसीलिए ये खबर बड़ी मैं मानता हूं, क्योंकि अगर सरकार के किसी कार्रवाई पर सवाल उठे तो जाहिर है कि समाज में उसका एक अच्छा मैसेज नहीं गया है और शायद खालिद उमर की गिरफ्तारी को लेकर ऐसा ही मैसेज इस वक्त चल रहा है। इसको लेकर सवाल उठ रहे हैं। बुद्धिजीवियों, एकेडमिशियंस और कलाकारों के इस हस्ताक्षर अभियान पर जिन प्रमुख लोगों के हस्ताक्षर हैं उनका नाम बताना ज़रूरी है। इनमें वो नाम है सलमान रुश्दी, रामचंद्र गुहा, अमिताभ घोष, अरुंधति राय, राजमोहन गांधी, मीरा नायर, आनंद पटवर्धन और रोमिला थापर, इरफान हबीब जैसे नाम हैं। आप समझ सकते हैं कि ये अलग अलग क्षेत्रों में महारत हासिल करने वाले लोग हैं जिनकी एक समाज में ख्याति है, जिनका एक उपलब्धि है और ऐसे लोगों ने अपील की है कि उमर खालिद को रिहा किया है। और अब अगली खबर है Uttar Pradesh से।
Uttar Pradesh से जो जानकारी आ रही है, जो बड़ी खबर बताई जा रही है, वो ये कि योगी सरकार ने शायद तय किया है कि रोमियो स्क्वाड को फिर से सक्रिय किया जाएगा। जानकारी आई है कि मुख्यमंत्री ने आज Anti Romeo Squad के साथ बैठक की है, उसकी समीक्षा की है और निर्देश दिया है कि एक बार फिर इस अभियान को तेज किया जाए ताकि जो महिलाओं और बच्चियों के साथ छेड़छाड़ की जो घटनाएं हो रही हैं या महिलाओं के खिलाफ जो अपराध हो रहा है उस पर रोकथाम थोड़ी लगाया जाए। अभी हाल में योगी सरकार ने माफियाओं के खिलाफ भी बहुत तेजी से अभियान चलाया और पूरे प्रदेश भर में माफियाओं के अवैध निर्माण को ध्वस्त किया गया। और उसके बाद महिलाओं और बच्चियों को लेकर सरकार का ये निर्देश कि एंटी स्क्वाड को लेकर उसकी फिर से सक्रिय करने की बात आ रही है। योगी 2017 में जब सत्ता में आए थे उसके बाद से महिलाओं और बच्चियों की सुरक्षा के लिए Anti Romeo Squad बनाया गया था और उसके बाद प्रदेश भर में इसके तहत अभियान चलाया गया और मनचलों पर खूब कार्रवाई हुई। लेकिन उसके बाद कुछ सवाल उठने लगे कि इसमें निर्दोष लोगों को भी फंसाया जा रहा है और उसके बाद से इस रोमियो स्क्वाड की सक्रियता कम हो गई थी। लेकिन एक बार फिर से चर्चा हो रही है कि रोमियो स्क्वाड को पूरे प्रदेश में सक्रिय किया जाए ताकि महिलाओं और बच्चियों के खिलाफ होने वाले अपराध पर काबू पाया जा सके। और अब खबर महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में कंगना रानावत के दफ्तर पे जो कार्रवाई हुई थी BMC की, उसको लेकर आज कोर्ट में सुनवाई शुरू हुई। कोर्ट ने BMC को जमकर फटकार लगाई। इस पूरे मामले में कार्रवाई आज से सुनवाई शुरू हुई है और ये सुनवाई आगे भी चलती रहेगी। बॉम्बे हाई कोर्ट ने BMC के अधिकारियों से पूछा कि आप तो बहुत तेजी में थे, कार्रवाई करने में आपने देरी नहीं की, तो फिर जो जवाब मांगा जा रहा है उसमें कितना वक्त क्यों लग रहा है। इस पूरे मामले में BMC को फटकार लगने के बाद कंगना रानावत ने एक इंटरेस्टिंग ट्वीट किया है। उन्होंने कहा कि मेरी आंखों में आंसू आ गए और मुझे इंसाफ मिल गया। तो कंगना रानावत का ये ट्वीट और उसके बाद BMC के ऊपर तलवार लटकी हुई है। BMC और Shivsena के नेता संजय राउत को भी शायद अदालत में जवाब देना पड़ेगा। जाहिर है BMC के इस कार्रवाई पर सवाल उठे थे, क्योंकि जिस तेजी से BMC ने कार्रवाई की थी और उसके बाद पूरा ये मामला विवादों में फंस गया था। पूरे देश में अगर देखा जाए तो किसी भी शहर में इस तरह के निर्माण को अगर कोई वहाँ की स्थानीय संस्था अगर रोक टोक करने लगेगी तो कहीं भी बच नहीं जाएगा कहीं कुछ, क्योंकि आमतौर पर ये पूरी प्रवृत्ति है कि नक्शा कुछ और पास होता है और बनता कुछ और है। ये पूरे देश में स्थिति है, सिर्फ महाराष्ट्र में नहीं और महाराष्ट्र में मुंबई में ही नहीं। अगर मुंबई में ही देखा जाए, और इसको लेकर बहुत सारी टिप्पणियां उस वक्त भी आई थी जब BMC ने इतनी तेज़ी से कंगना रानावत के खिलाफ कार्रवाई की थी, जब कंगना रानावत ने और Shivsena नेता के बीच में इस तरह का तकरार एक शुरू हुआ था ट्विटर पे। और अब खबर Bihar से। Bihar में Gupteshwar Pandey पूर्व डीजीपी के चुनाव लड़ने का मामला आगे बढ़ता जा रहा है। हालांकि आज Gupteshwar Pandey मीडिया के सामने आए और उन्होंने कहा कि उन्होंने इस्तीफा इसलिए नहीं दिया कि उनको चुनाव लड़ना है। चुनाव लड़ने का उनको प्रपोजल तो उनके पास चौदह जगहों से है, चौदह सीटों से उन्होंने चुनाव लड़ने का प्रपोजल करने की बात कही, लेकिन उन्होंने क्लियर नहीं किया कि वो चुनाव लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे। Gupteshwar Pandey ने साफ नहीं किया है कि वो चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, लेकिन उनके बारे में जो एक वीडियो एल्बम आया है उससे साफ जाहिर है कि उनको Bihar का रॉबिन हुड बताते हुए एक गायक ने, लोक गायक ने, दीपक ठाकुर ने इस तरह का एल्बम बनाया है जिसमें उनकी तारीफों के पुल बांधे गए हैं। वो पहले भी एक बार चुनाव लड़ने के लिए पद से इस्तीफा दे चुके हैं दो हज़ार नौ में, हालांकि उस बार भी उनको टिकट नहीं मिला था और वो चुनाव लड़ने की बजाय एक बार फिर एक ब्रेक के बाद, नौ महीने के ब्रेक के बाद दोबारा उन्होंने सर्विस ज्वाइन कर ली थी। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ उनकी गहरी छनती है और इसीलिए उनको नौकरी वापसी में दिक्कत नहीं हुई और इस बार भी जब वो वीआरएस लेना चाहते थे तो उनकी वीआरएस को मंजूरी तत्काल मिल गई। और अब आखिरी खबर पश्चिम बंगाल से, जहां मुख्यमंत्री Mamta Banarji ने पूजा पंडालों पर दरियादिली दिखाई है। उन्होंने ऐलान किया है कि सभी पूजा पंडालों को पचास पचास हजार रुपये की सहायता राशि दी जाएगी। इसके अलावा पूजा समितियों को उनके बिजली बिल पर पचास प्रतिशत ही देना पड़ेगा। इतनी बड़ी दरियादिली दिखाई है दीदी ने वहां पे, और वही दीदी हैं जो केंद्र से जो जीएसटी नहीं मिल रहा है, जीएसटी का कंपनसेशन नहीं मिल रहा है, उसको लेकर उनका कहना था कि वह प्रदेश सरकार के कर्मचारियों को सैलरी देने की स्थिति में नहीं है। अब पता नहीं कहाँ से धन आएगा इसको, इस तरह की पूजा पंडालों को सहायता के लिए, यह पश्चिम बंगाल की जनता जानती है। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें और उस पर मेरा संक्षिप्त विश्लेषण। इसी तरह की खबरों और विश्लेषण के साथ मैं आपके सामने फिर आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार।